तो फाइनली ढूंढ लिया आपने। हाँ, मुझे उम्मीद थी आप ढूंढ लोगे। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा haryana board class 10 क्षितिज भाग 2 हिंदी और इसका जो है गद्य खंड है जो आपका, यानी जो कहानी वाला पोर्शन है, इस कंप्लीट के आपको आज एमसीक्यूज कराने वाला हूं। ये जितने भी एमसीक्यूज होंगे ये सारे के सारे प्रीवियस ईयर exams में आ चुके हैं, तो आपको सारे के सारे ही करने हैं। चलो शुरू करते हैं। मैं हूं अजय और आप देख रहे हैं CCL क्लास। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आपको बता देता हूं, अगर आपको क्लास 10 के बाकी सब्जेक्ट की वीडियोस भी देखनी है तो डिस्क्रिप्शन में पहला ही लिंक है, चेकआउट कर लेना। और भी लिंक है बहुत सारे आप ही के काम के हैं, वो भी अगर आपको देखने हो तो चेकआउट सारे लिंक कर सकते हो। Playlist वगैरह और भी बुक सॉल्यूशन या व्याख्या या बहुत सारी चीज़ें प्रोवाइड करा रखी हैं। और साथ में अगर आपको ये सारे क्वेश्चंस लिखे हुए चाहिए तो आप गूगल पे सर्च करना CCL Chapter लिख के, और C C L chapter dot com एक वेबसाइट आएगी, उसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के सेक्शन में जाके तुम सारे क्वेश्चंस देख भी सकते हो। चलो अब शुरू करते हैं क्वेश्चंस को। जिसकी प्रैक्टिस हो चुकी है ना, मतलब जिसको लगता है मेरे को तो आते हैं भाई, और जिसको नहीं आते हैं, सभी को साथ मिलके जो है काम करना है, वो मैं बता देता हूँ क्या करना है। आपको जो है क्वेश्चंस दिख रहे हैं स्क्रीन पे, और ये क्वेश्चंस जो है ना आपको प्रैक्टिस करना है, मतलब वीडियो में चलते जाएंगे, क्वेश्चन पढ़ूंगा, ऑप्शंस पढ़ूंगा, आपको आंसर गैस करना है क्या आंसर रहेगा, ठीक है। तो आपको पता लग जाएगा और आपके आंसर्स याद भी होने लग जाएंगे इस तरीके से। तो आपको प्रैक्टिस करनी है और गलती हो तो हो जान दो, कोई टेंशन की बात नहीं है, हम वापस से कर लेंगे, बट आप आंसर्स चेकआउट करते रहना, साथ में आंसर दिखाऊंगा। पहले आंसर देखो, सब सबके आंसर जो है ना आपको छिपे हुए मिलेंगे, मतलब आंसर्स दिखेंगे नहीं आपको। आपको प्रैक्टिस करनी है तो वीडियोस में आप डायरेक्टली प्रैक्टिस कर सकते हो, वीडियो पॉज करके भी। अगर आपको लग रहा है बहुत स्पीड में वीडियो जा रही है तो वीडियो को स्लो करके आप प्रैक्टिस कर सकते हो पॉज कर करके, ठीक है। चलो अब देखते हैं, चैलेंज शुरू करते हैं अपना। नेताजी वाला चश्मा, नेताजी का चश्मा, ये पहला पार्ट है हमारा, दसवां है वैसे तो। नेताजी की मूर्ति वाले कस्बे से हालदार साहब कब गुजरते थे? हर सप्ताह, हर पंद्रहवें दिन, हर माह, हर रोज। तो कब गुजरते थे? हर पंद्रहवें दिन। हालदार साहब लगभग कितने दिनों बाद कस्बे से गुजरते थे? दस दिन, पंद्रह दिन, बीस दिन, तीस दिन। तो कब गुजरते थे? पंद्रह दिन। देखो ये सेम ही है, बस यहाँ पे पंद्रहवें दिन लिख रखा है, यहाँ पे पंद्रह दिन। ये अलग अलग टाइप से एग्जाम्स में पूछा गया था तो मैंने अलग अलग ही लिख दिया। सुभाष चंद्र बोस की प्रतिमा में क्या कमी रह गई थी? टोपी नहीं थी, पगड़ी नहीं थी, चश्मा नहीं था, पुस्तक नहीं थी। क्या नहीं था? चश्मा। हालदार साहब कस्बे में क्यों रुकते थे? सिनेमा देखने के लिए, पान खाने के लिए, आराम करने के लिए, कंपनी के काम के लिए। तो किसके लिए? पान खाने के लिए रुकते थे वो। नेताजी की प्रतिमा किस वस्तु से बनी थी? लोहे से, मिट्टी से, चांदी से, संगमरमर से। तो किससे बनी हुई थी? संगमरमर से बनी हुई थी। देशभक्ति की भावना किस पर निर्भर करती है? धन पर, बल पर, शान पर, मन पर। तो किस पर करती है? मन पर। ड्राइंग मास्टर का क्या नाम था? मोतीलाल, ज्योतिलाल, प्रेमलाल, जगतपाल। तो क्या नाम था उसका? उसका नाम था मोतीलाल। चश्मे वाले की देशभक्ति के प्रति नतमस्तक कौन था? पान वाला, हालदार साहब, कैप्टन, पूरा देश। तो कौन था? हालदार साहब था।
हालदार साहब ने नेताजी की प्रतिमा के चश्मे के बदलते रहने के बारे में किससे पूछा? ड्राइवर से, चाय वाले से, पान वाले से, कैप्टन से। तो किससे पूछा? पान वाले से पूछा था। नेताजी का चश्मा, ये जो पाठ है इसमें पान वाले के उदास होने का क्या कारण था? मूर्ति का, मूर्ति पर चश्मा न होना, कैप्टन की मृत्यु, सच्चे देशभक्तों की कमी, पान की बिक्री न होना। तो क्यों था वो उदास? कैप्टन की मृत्यु के कारण। पान वाले के अनुसार नेताजी की मूर्ति का ओरिजिनल चश्मा कहाँ गया? ग्राहक को दे दिया, मास्टर जी बनाना भूल गए, गिरकर टूट गया, किसी ने चुरा लिया। तो कहाँ गया था वो? मास्टर जी बनाना ही भूल गए थे। नेताजी की प्रतिमा किसने बनाई थी? ड्राइवर ने, पान वाले ने, थानेदार ने, ड्राइंग मास्टर ने। तो किसने बनाई? ड्राइंग मास्टर ने बनाई थी। नेताजी का चश्मा पाठ में कैप्टन कौन है? पान वाला, चश्मे वाला, हालदार, चाय वाला। तो कौन है कैप्टन यहाँ पे? वो है चश्मे वाला। नेताजी की मूर्ति पर सरकंडे का चश्मा देखकर हालदार साहब कैसे खड़े हो गए? झुककर, अटेंशन, हतप्रभ, हाथ जोड़कर। तो कैसे खड़े हो गए? अटेंशन। नेताजी की मूर्ति पर चश्मा न होना पान वाले के लिए कैसी बात थी? गंभीर, सामान्य, मजेदार, बेकार। सामान्य सी बात थी। चलो अगला चैप्टर देखते हैं, वो है हमारा बाल गोविंद भगत वाला। बाल गोविंद भगत का कद कैसा था? लंबा, छोटा, मझोला, सामान्य। कैसा था वो? मझोला। बाल गोविंद भगत किसके आदर्शों पर चलते थे? तुलसीदास के, कबीर के, सूरदास के, नानक के। तो किसके आदर्शों पर? कबीर के। देखो आपको लग रहा होगा भाई ज्यादा जल्दी जल्दी करा रहे हो तुम, इतनी स्पीड में ऐसा लग रहा है जैसे खुद ही पढ़ रहे हो तुम। तो एक्चुअली में आपको टाइम दिया जा रहा है, आपको वीडियो पॉज कर करके कर सकते हो प्रैक्टिस अगर आपको करनी है तो, क्योंकि कुछ स्टूडेंट ऐसे भी तो होंगे जिनको पता ही नहीं है भाई एक्चुअल में कि क्या है, मतलब उत्तर ही नहीं पता उनको, तो वो इंतजार नहीं करना पड़ेगा, उनको टाइम वेस्ट नहीं होगा। और तुम्हें पता है एग्जाम में टाइम कितना ज़्यादा कीमती होता है। चलो अगला क्वेश्चन देखो तुम, बाल गोविंद भगत के संगीत को लेखक ने क्या कहा है? उपदेश, लहर, जादू, सहनाई। तो क्या कहा है? जादू। बाल गोविंद भगत के गीतों में कौन सा भाव व्यक्त होता था? सौंदर्य का, क्रोध का, विरह का, ईश्वर भक्ति का। तो कौन सा? ईश्वर भक्ति का। बाल गोविंद भगत की मृत्यु किस कारण से हुई? उच्च रक्तचाप से, दुर्घटना से, गंगा में डूबने से, बीमारी से। तो किससे हुई? उच्च रक्तचाप से हुई थी। बाल गोविंद भगत की प्रभातियां कब तक चलती थी? फागुन, कार्तिक, बैसाख, आषाढ़। कब तक चलती थी? फागुन तक। बाल गोविंद भगत ने अपने बेटे की चिता को आग किससे दिलवाई? स्वयं दी, ग्रामीण साधु से, पतोहू के भाई से, पतोहू से। तो किससे दिलवाई? पतोहू से, यानी कि अपने बेटे की बहू से, मतलब बेटे के बेटे की बहू से।
चलो, बालगोबिन भगत के घर से गंगा कितनी कोस दूर है, कितनी कोस दूर थी? दस कोस, बीस कोस, तीस कोस, चालीस कोस। कितनी थी? तीस कोस दूर थी। बालगोबिन भगत किसकी रचना है? राम वृक्ष बेनीपुरी, स्वयं प्रकाश यशपाल, सर्वेश्वर दयाल सक्सेना। तो किसकी है? राम वृक्ष बेनीपुरी। बालगोबिन भगत कौन सा वाद्य बजाते थे? सितार, इकतारा, खंजड़ी, ढपली। वो बजाते थे खंजड़ी। घर की पूरी प्रबंधिका बनकर बालगोबिन भगत को किसने दुनियादारी से मुक्त कर दिया था? उसकी बेटी ने, पत्नी, उस, उसकी पत्नी होना चाहिए था प्रोबेबली यहाँ पे, पत्नी ने, उसकी भाभी ने, पुत्र वधू ने। तो किसने किया था? पुत्र वधू ने किया था। यहाँ पे पत्नी आना चाहिए था। चलो कोई ना, एरर हो जाती है। तो देखो ये आपको लग रहा होगा भाई दस दस बारह बारह एमसीक्यू से क्या होगा हमारा, ये जितने एमसीक्यू जो एग्जाम्स में आए और रिपीट हुए जा रहे हैं बार बार, तो इसीलिए यही यही एमसीक्यू कर लेना। इनमें से मेजोरिटी ऑफ द एमसीक्यू आपको बाहर से नहीं मिलने वाले, इन्हीं में से मिल जाएंगे। और मैंने जो है दूसरा जो पोर्शन है ना आपका कविताओं वाला, उसकी वीडियो भी ऑलरेडी प्रोवाइड करा दी है, तो डिस्क्रिप्शन में जाके उसकी वीडियो भी देख लेना एमसीक्यूज की। चलो अगला चैप्टर देखते हैं, लखनवी अंदाज, यशपाल के द्वारा लिखा हुआ है। नवाब साहब वाला है ये। नवाब साहब ने खीरे की फांकों को कैसी नज़र से देखा? नवाबी, लालची, खोई खोई, सतृष्ण। तो कैसी नज़रों से देखा था? सतृष्ण। गाड़ी के डिब्बे में कौन बैठा था? टिकट निरीक्षक, जेब कतरा, नवाबी नस्ल का व्यक्ति, सिपाही। तो कौन बैठा हुआ था? नवाबी नस्ल का व्यक्ति। नवाब साहब ने खीरे की फांकों को खिड़की से बाहर क्यों फेंक दिया? कड़वी होने के कारण, खराब होने के कारण, रईसों का अंदाज दिखाने के लिए, मूर्खता के कारण। तो क्यों फेंक दिया? रईसों का अंदाज दिखाने के लिए कि भाई साहब देखो हमारे पास पैसा बहुत है। नवाब साहब ने खीरे का स्वाद कैसे प्राप्त किया? खाकर, सूंघ कर, देख कर, सुनकर। तो कैसे किया था? सूंघ कर। वो कहता है ना सूंघ कर उसको खिड़की से बाहर फेंक दिया। लखनवी अंदाज पाठ में किस पर व्यंग्य किया गया है? पतनशील सामंती वर्ग, लखनवी नवाब, सफेद पोश, उच्च वर्ग। तो किस पर किया गया है? पतनशील सामंती वर्ग पर व्यंग्य किया गया है यहाँ पे। तुम में से ज्यादातर ने लखनवी नवाब चिपका दिया होगा आंसर, है ना। नवाब साहब से जुड़ा खीरे का प्रसंग किस रेलवे स्टेशन का है? कानपुर, इलाहाबाद, लखनऊ, बनारस। तो किसका है ये? लखनऊ का। नवाबी नस्ल के एक सफेद पोश पालथी मारे बैठे थे। यह सफेद पोश जो शब्द इस्तेमाल हुआ है इसका क्या मतलब है? सफेद कपड़े पहने व्यक्ति, भद्र पुरुष, नवाब, सफेद दाढ़ी वाला। तो कौन है वो? भद्र पुरुष। मानवीय करुणा की दिव्य चमक, इस वाले चैप्टर के देखते हैं। फादर बुल्के ने इंजीनियरिंग की पढ़ाई किस वर्ष में छोड़ दी? द्वितीय, प्रथम, अंतिम, तृतीय। तो कब छोड़ दी? अंतिम वर्ष में। फादर कामिल बुल्के कहाँ के रहने वाले थे? अमेरिका, चीन, जापान, बेल्जियम। तो कहाँ के थे? बेल्जियम। लेखक ने देवदारू किसे कहा है?
पेड़ को, पर्वत को, नदी को, फादर कामिल बुल्के को। तो किसको कहा है? फादर कामिल बुल्के को। फादर कामिल बुल्के के कितने भाई थे? दो, तीन, एक, पाँच। तो कितने थे? दो भाई थे। फादर बुल्के भारत में कितने वर्ष रहे? सत्ताईस, सैंतीस, सैंतालीस, सत्तावन। तो कितने वर्ष रहे थे? सैंतालीस वर्ष। फादर कामिल बुल्के कितने वर्ष जीवित रहे? सैंतालीस, तिरपन, तिहत्तर, तिरासी। तो कितने वर्ष? तिहत्तर वर्ष। फादर बुल्के की मृत्यु कब हुई? 1950, 1973, 1982, 1991। तो कब हुई थी? 1982 में। फादर बुल्के किस देश के मूल निवासी थे? अमेरिका, बेल्जियम, जापान, चीन। तो कहाँ के थे? बेल्जियम। ये क्वेश्चन पहले भी आया था बट ये अलग स्टाइल से मैं पूछा था, सो इसको मैंने अलग से लिख दिया। फादर कामिल बुल्के की मृत्यु कैसे हुई? जहरवाद से, पानी में डूबने से, गिरने से, बुखार से। तो कैसे हुई थी? जहरवाद से। फादर कामिल बुल्के की आंखों का रंग कैसा था? भूरा, काला, नीला, हरा। तो कैसा था? नीला। फादर कामिल बुल्के की तुलना लेखक ने किस वृक्ष से की है? देवदारू, बरगद, नीम, पीपल। तो किससे करी है? देवदारू। एक कहानी यह भी मन्नू भंडारी वाली कहानी है ये। तो अजमेर से पहले मन्नू भंडारी के पिताजी कहाँ रहते थे? दिल्ली, पटना, इंदौर, जयपुर। तो कहाँ पर रहते थे? वो रहते थे इंदौर में। मन्नू भंडारी की रचना आपका बंटी किस विधा के अंतर्गत आती है? एकांकी, उपन्यास, कहानी, निबंध। तो ये क्या है आपका बंटी? आपका बंटी है एक उपन्यास। मन्नू भंडारी के मन में कौन सी हीन भावना ग्रंथि बन गई थी? काले रंग की होना, छोटे कद की होना, आंखों पर चश्मा लगा होना, पढ़ाई में कमजोर होना। तो क्या था? काले रंग की होना। मन्नू भंडारी के पिताजी अजमेर में को, के कौन से मोहल्ले में रहते थे? Model town, camp, Bhanupura, Brahmpuri. तो कौन से में रहते थे? ब्रह्मपुरी में। मन्नू भंडारी का परिवार अजमेर के कौन से मोहल्ले में रहता था? मायापुरी, भानपुरा, ब्रह्मपुरी, प्रेमनगर। तो कौन से में रहता था? ब्रह्मपुरी में। मन्नू भंडारी को कॉलेज की प्राध्यापिका शीला अग्रवाल क्या विषय पढ़ाती थी? अंग्रेजी, हिंदी, भूगोल, राजनीति शास्त्र। क्या पढ़ाती थी वो? हिंदी पढ़ाती थी। किसकी जोशीली बातों ने मन्नू भंडारी की रगों में बहते खून को लावे में बदल दिया? महात्मा गांधी, शीला अग्रवाल, जैनेन्द्र, उनके पिताजी। तो किसने? शीला अग्रवाल। मन्नू भंडारी से उनकी बहन सुशीला कितनी वर्ष बड़ी थी? दो वर्ष, तीन वर्ष, चार वर्ष, पांच वर्ष। तो कितने वर्ष की थी? वो थी दो वर्ष बड़ी। अगला चैप्टर देखते हैं हमारा, वो है पंद्रहवा चैप्टर, और ये है स्त्री शिक्षा के विरोधी कुतर्कों का खंडन।
पहला क्वेश्चन है, बड़े बड़े ब्रह्मवादियों को किसने हरा दिया? अनुसुईया ने, गार्गी ने, सीता ने, मंडन मिश्र की पत्नी ने। तो किसने हरा दिया था? गार्गी ने। शकुंतला ने दुष्यंत से कैसा विवाह किया था? आसुरी, आर्य समाजी, गांधर्व, वैदिक। तो कैसा किया था? गांधर्व। शकुंतला ने किसे कटु वचन कहे थे? कटु वाक्य कहे थे दुष्यंत को, दुर्वासा को, अपनी माता को, अपने पिता को। तो किसको कहे थे? दुष्यंत को। जिस भाषा में शकुंतला ने श्लोक रचा था वह किसकी भाषा थी? पढ़े लिखो की, अपढ़ो की, यानी अनपढ़ भी यूज कर सकते हैं यहाँ पे शब्द, अनपढ़ हो की या अपढ़, अपढ़ ही लिखा हुआ था पेपर में तो वैसा ही लिख दिया मैंने। अपढ़ हो की, नागरिकों की, संस्कृत के विद्वानों की। तो कैसी है? अपढ़ों की। किसकी धर्मपत्नी ने शंकराचार्य के छक्के छुड़ा दिए थे? अत्रि, महावीर प्रसाद, भरत मुनि, मंडन मिश्र। तो किसने? मंडन मिश्र ने। मंडन मिश्र की धर्मपत्नी ने किसके छक्के छुड़ा दिए? बस उसी क्वेश्चन को उल्टा पूछ लिया। वाल्मीकि, शंकराचार्य, गार्गी, अत्रि। तो किसके? शंकराचार्य के। भगवान शाक्य मुनि और उनके चेले किस भाषा में धर्मोपदेश देते थे? अंग्रेजी, हिंदी, संस्कृत, प्राकृत। तो किसमें देते थे? प्राकृत में। थेरी गाथा निम्नलिखित में से किस ग्रंथ का एक भाग है? वेद, भागवत, त्रिपिटक, कुमार संभव। तो किसका है वो? त्रिपिटक का है, जो कि बुद्धों का एक ग्रंथ है, पवित्र धार्मिक ग्रंथ है त्रिपिटक, तो उसका ही हिस्सा है ये। रुक्मणी हरण की कथा श्रीमद् भगवत गीता के कौन से स्कंद में है? प्रथम, अष्टम, दसम, द्वादश। तो कौन से में है? दसम में। हिंदू वेदों को किसकी रचना मानते हैं? ऋषियों की, ब्राह्मणों की, ईश्वर की, अंग्रेजों की। तो किसकी मानते हैं? ईश्वर की। त्रिपिटक ग्रंथों की रचना किसने की थी? बौद्धों ने, जैनों ने, नाथों ने, सिद्धों ने। किसने करी? बौद्धों ने करी थी। यार ये आंसर देखो, ये अरे ऑटो सो हो गया, शायद कोई एरर हो गई होगी। ये क्या मजाक है यार, ये फिर से आ गए आंसर, चीटिंग हो रही है क्या यहाँ पे? कोई अपने आप ही आंसर दिखे जा रहे हैं। चलो अगले के नहीं दिख रहे, कुछ गड़बड़ हो गई होगी। चलो, बौद्धों के त्रिपिटक ग्रंथों की रचना किस भाषा में हुई? संस्कृत, प्राकृत, हिंदी, उर्दू। किसमें हुई थी? प्राकृत भाषा में। ये तो हो गया ना अपना। चलो अगला चैप्टर देखते हैं, वो है नौबत खाने में इबादत। अमीरुद्दीन का जन्म कहाँ हुआ? काशी में, डुमराव में, मुंगेर में, दिल्ली में। तो कहाँ हुआ था? डुमराव में। सहनाई को बजाने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? रीड, पाइप, पानी, बिजली। किसका करते हैं? रीड का। नरकट नामक घास डुमराव गांव में किस नदी के पास पाई जाती है? गंगा, सोन, नर्मदा, यमुना। किसमें पाई जाती है? सोन नदी के पास में। नौबत खाने में इबादत पाठ में वर्णित बालाजी मंदिर गंगा के किस घाट पर स्थित है? पंचगंगा घाट, गऊ घाट, सन्यासी घाट, कालिया घाट। तो कौन सा घाट है? पंचगंगा घाट।
बालाजी मंदिर काशी के किस घाट पर स्थित है? यमुना घाट, पंचगंगा घाट, अस्सी घाट, ब्रह्म घाट। तो कौन सा घाट है? पंचगंगा घाट। देखो सेम से ही क्वेश्चन है, लेकिन यहाँ पे अलग स्टाइल में था, यहाँ पे अलग, तो मैंने अलग अलग ही लिख दिए इनको। संकट मोचन मंदिर काशी की किस दिशा में है? उत्तर, पूर्व, पश्चिम, दक्षिण। कौन सी दिशा में है? दक्षिण दिशा में। अमीरुद्दीन के कितने मामा देश के जाने माने शहनाई वादक हैं? दो, तीन, चार, पाँच। कितने हैं? दो। शहनाई बजाने में प्रयोग में आने वाली रीड किससे बनाई जाती है? बांस से, स्टील से, नरकट से, तुम्बी से। तो किससे बनती है? नरकट नामक घास से बनती है वो। प्रवेश द्वार के ऊपर मंगल ध्वनि बजाने का स्थान क्या कहलाता है? अटारी, चुबारा, नौबत खाना, दरवाजा। तो क्या कहते हैं उसको? नौबत खाना। तभी तो पाठ का भी नाम यही रख रखा। शहनाई को बजाने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? रीड, पाइप, पानी, बिजली। किसका करते हैं? रीड का प्रयोग करते हैं। अगला चैप्टर देखो, संस्कृत, सॉरी संस्कृत कह रहा हूँ, संस्कृति। सभ्यता किसका परिणाम है? संस्कृति का, धर्म का, शिक्षा का, कला का। तो किसका परिणाम है? संस्कृति का। सभ्यता को किसका परिणाम कहा है? संस्कृति का, राष्ट्रीयता का, समाज का, विकास का। तो किसका कहा गया है? संस्कृति का। संस्कृत व्यक्ति को लेखक ने क्या कहा है? परिश्रमी, विचारवान, परोपकारी, वीर। तो क्या कहा है? विचारवान। संसार के मजदूरों को सुखी देखने का स्वप्न किसने देखा? लेनिन, मार्क्स, सिद्धार्थ, गांधी। तो किसने देखा था? मार्क्स ने देखा था। संस्कृति का यदि कल्याण की भावना से नाता टूट जाए तो वह क्या होकर रहेगी? विनाशकारी, असंस्कृति, सब असभ्यता, पतित। तो क्या हो जाएगी वो? असंस्कृति। रूस का भाग्य विधाता किसे कहा गया है? लेनिन, मार्क्स, पुतिन, उपरोक्त सभी। तो किसको कहा गया है? लेनिन को। लेनिन को किस देश का भाग्य विधाता कहा माना गया है? जापान, इटली, अमेरिका, रूस। तो किसका मानते हैं? रूस का। मतलब यहाँ पे देखो ये क्वेश्चन था, ये आंसर हो गया, अब आंसर क्वेश्चन हो गया, उल्टा कर दिया गया बस यहाँ पे एग्जाम्स में। मानव संस्कृति को लेखक ने कैसी वस्तु कहा है? सुंदर, प्राचीन, अविभाज्य, चिरनवान, चिरनवीन। तो कैसी कहा है? अविभाज्य। नई चीजों की खोज, नई चीज की खो, नई चीज को खोजने वाला व्यक्ति कहलाता है। खोजी, संस्कृत, शिक्षित, शिक्षक। तो क्या कहते हैं उसको हम? उसको कहते हैं संस्कृत व्यक्ति। तो ये थे हमारे टोटल एमसीक्यूज आपके कहानी वाले पोर्शन से। I hope आपको पसंद आए होंगे और आपने जिनमें से जिन्होंने भी प्रैक्टिस करी है ना इसकी, तो याद भी हो गए होंगे, उनको समझ में आ गया होगा। मतलब बहुत आसान एमसीक्यू आते हैं ये सारे के सारे एग्जाम्स में रिपीट हो रहे हैं बहुत बार, तो इनको सारे एमसीक्यूज को अच्छे से कर लेना। मतलब चैप्टर वाइज पाँच आठ दस ऐसे ही एमसीक्यू है, ज़्यादा नहीं है, ठीक है ना, कर लेना अच्छे से। और अगर आपको जो है कविता वाली की एमसीक्यूज देखनी है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, और बाकी वीडियोस भी अगर आपको देखनी है बाकी सब्जेक्ट की भी, तो डिस्क्रिप्शन में पहला ही लिंक है, उसमें सारी वीडियोस मिल जाएंगे आपको क्लास टेन की, हरियाणा बोर्ड 2023 के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की।
तो चेकआउट कर लेना। चलो मिलते हैं नई वीडियो में, बाय बाय। और हाँ, जिसने सब्सक्राइब का बटन नहीं दबा रखा ना भाई, इतनी बढ़िया वीडियो बना रहा हूँ मैं आपके लिए, मेहनत कर रहा हूँ, तो जिसने सब्सक्राइब का बटन नहीं दबाया सब्सक्राइब भी कर लो, ठीक है। चलो मिलते हैं नई वीडियो में, बाय बाय।